हेलो दोस्तों, कैसे हो? सब बढ़िया है ना? चलिए ठीक है। हम लोग क्या पढ़ रहे थे? कैंसर हम लोग पढ़ रहे थे, ठीक। तो आज उसी को हम लोग प्रोसीड करेंगे, आगे बढ़ाएंगे। तो मैंने आपको बताया था जैसा कि दो लेक्चर में इसे मैं कंप्लीट करने वाला हूँ। पहले लेक्चर में क्या क्या हो गया था, कैंसर क्या है, उसके काजेज़ क्या हैं, काजेज ऑफ कैंसर। अब इसके बाद हम लोग आने वाले हैं ट्रीटमेंट, डायग्नोसिस, इन चीज़ों पर, डिटेक्शन एंड डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट, ठीक है। तो सब कुछ आपको क्लियर हो गया होगा। उम्मीद है कि आप लोगों ने ncert रीडिंग भी मार ली होगी। वैसे तो मेरे साथ एक बार आप रीडिंग मार चुके होते हैं, लेकिन फिर भी एक बार ज़रूरी होता है। आइए तो अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट लेक्चर पर, डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट, मतलब किस तरीके से हम पता लगाएं कि कैंसर है या नहीं है, ठीक। तो इसके लिए सबसे पहली चीज़ जो जानना है वो ये है कि इसके लिए कुछ टेस्ट होते हैं। जैसे आपने एड्स में पढ़ा था, उसके लिए क्या हो रहा था, एक टेस्ट हो रहा था एलाइसा, या उसको आप एलिसा कह सकते हैं, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे उसका फुल फॉर्म था। तो उसको हम लोग क्या कर रहे थे, उसको किसको पता पता लगाने के लिए उसका टेस्ट कर रहे थे, एड्स को। अब कैंसर में क्या चीज़ें होती हैं, कैंसर में दो टेक्निक्स में दी गई हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, बायोप्सी और हिस्टोपैथोलॉजिकल स्टडीज, ठीक है। ये दो तरीके इसमें दिए गए हैं, बायोप्सी और हिस्टोपैथोलॉजिकल स्टडीज। दो तरीकों से हम लोग पता लगाते हैं कि व्यक्ति को कैंसर है कि नहीं है। फिर जानना ये होगा कि बायोप्सी क्या चीज़ है, हिस्टोपैथोलॉजिकल स्टडीज क्या चीज़ है। बायोप्सी में हम लोग क्या करते हैं, जैसे बॉडी का जिस जिस पार्ट में कैंसर है या हमें जिस पार्ट में कैंसर होने की आशंका है, वहाँ से हम लोग पीस ऑफ टिश्यू निकालते हैं, बिल्कुल एकदम बारीक टिश्यू निकालते हैं, ठीक है। उसका सेक्शन काटते हैं और एक थिन थिन पार्ट निकालते हैं, ठीक है। तो वहाँ से हम लोग निकाल कर और उसको लैब में स्टडीज़ करते हैं, उसी को हिस्टोपैथोलॉजिकल स्टडीज़ कहते हैं, ठीक है, कि कैंसर है कि नहीं है। तो ज़रूरी थोड़ी है कि वह टिश्यू किसी ऐसे पार्ट का हो, हो सकता है बोन मैरो का हो, ऐसा भी हो सकता है। जैसे ब्लड कैंसर भी एक चीज़ आप सुने होंगे, आपके दिया नहीं गया है वैसे बहुत ज़्यादा डिटेल में, क्योंकि ncert में चीज़ें थोड़े में ही निपटा दी गई हैं और इससे बाहर कुछ आना भी नहीं है। लेकिन फिर भी आपको जानना होगा कि ब्लड कैंसर, जब बोन मैरो की बात आ गई तो इसका मतलब है वहाँ पर आरबीसी बन रही है और सारी चीज़ें बन रही हैं, डब्ल्यूबीसी, हर चीज़। तो इसका मतलब यहाँ पर किसकी बात हो रही है, अब यहाँ पर ब्लड कैंसर आ गया, ठीक है, यहाँ पर ब्लड कैंसर आ गया, क्योंकि बोन मैरो से ही जो कैंसर सेल हैं वो भी यहाँ बन रही हैं, ठीक है। तो ये ब्लड कैंसर की बात आ गई, तो हम लोग यहाँ पर बोन मैरो का सेक्शन काटते हैं, किसमें, ब्लड कैंसर के केस में। और उसको कहते क्या है उसमें, ल्यूकेमियाज, ठीक है, ल्यूकेमिया।
ठीक, क्या कहते हैं उसको? ल्यूकेमिया। उसको एक टर्म सिर्फ आपके बुक में दिया गया, मैं उसको लाइन पढ़ूंगा तो आपको बता दूं, ल्यूकेमिया कहते हैं, ठीक है, ब्लड कैंसर को। तो ये किस ब्लड कैंसर की बात हो गई, उसमें हम बोन मैरो का क्रॉस सेक्शन करेंगे और ब्लड से निकालेंगे ये सब चीज़ें, ठीक है। और जब किसी बॉडी पार्ट में हो रहा है तो हम लोग वहाँ के टिश्यू को निकाल रहे हैं बायोप्सी में, और हिस्टोपैथोलॉजिकल स्टडीज हम लोग लैब में ले जाके करते हैं, ठीक। फिर इसमें और भी टेक्निक्स हैं। कौन सी टेक्निक्स हैं? जैसे कि एक्सरे आपने सुना होगा, एक्सरे को भी हम लोग यू मतलब यूज में लाते हैं कि कैंसर है कि नहीं इसको पता लगाने के लिए। उसके बाद सीटी आपने सुना होगा, सीटी स्कैन जिसे आप कहते हैं, सीटी, ठीक है। तो computer tomography, computed tomography, computed tomography इसको कहते हैं सीटी, ठीक है। और एक्सरे को क्या कहते हैं? कल भी लिखवाया था मैंने, क्या कहते हैं? कमेंट में लिखिए, उसके बाद लेक्चर देखिए, रेडियोग्राफी, ठीक है। और भी क्या चीज़ें हैं? एमआरआई, ठीक है, मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग, एमआरआई, ठीक है। तो मैंने आपको क्या तीन टेक्निक्स और बता दी ना। एक तो मैंने आपको बायोप्सी और हिस्टोपैथोलॉजिकल स्टडीज बताया था इसके डिटेक्शन के लिए, मतलब इस कैंसर पता लगाने के लिए। और दूसरा और भी क्या तीन चीज़ें बताई, एक्सरेज, सीटी स्कैन और एमआरआई, जिसमें एक्सरे को क्या कहते हैं? रेडियोग्राफी, सीटी को क्या कहते हैं? कंप्यूटर टोमोग्राफी, और एमआरआई को क्या कहते हैं? मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग, ठीक है। पीछे सब कुछ लिखा गया है, लेकिन पीछे अभी नहीं देखना है, जब मैं दिखाऊंगा तब देखना है, नहीं तो झांक रहे हो ऐसे ऐसे फ़ोन करके तब भी नहीं दिखे क्योंकि मैं सामने खड़ा हूँ, ठीक है। तो ऐसे नहीं दिखता है कि ऐसे झांक लो दिख जाएगा, नहीं, बिल्कुल नहीं दिखेगा। दिख रहा है तब भी मत देखो, जो मैं बोल रहा हूँ उसको ध्यान से सुनो, ठीक। तो ये तीनों टेक्निक्स की भी मैंने बात कर ली। उसके बाद क्या बात होती है, देखिए किसी भी रोग को सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है कि उसको हम लोग उसका अर्ली डिटेक्शन करें, मतलब होने से पहले ही हम पता लगा लें कि कैंसर होने वाला है, होने से पहले ही हम पता लगाएंगे कोई बीमारी होने वाली है। तो जब हम ऐसा कर ले रहे हैं, जब हम अर्ली डिटेक्शन कर ले रहे हैं, इसका मतलब तभी हम सक्षम हैं, तभी हम पूरी तरीके से मतलब व्यवस्थित हैं, पूरी तरीके से आप कह सकते हैं कि क्या कहते हैं, सर्वगुण संपन्न है उस रोग के बारे में, उसे डिटेक्ट करने में, उसको ख़त्म करने में, ठीक है। सबसे बेस्ट टेक्निक तो यही है ना कि होने से पहले कोई चीज़, जैसे आपके साथ कोई घटना होने वाली है उसके पहले ही आपको पता चल जाए तो कितना अच्छा हो। तो यही चीज़ें जो है अभी ज़रूरत है कि हम लोग इस चीज़ को पता लगाएं, अर्ली डिटेक्शन करें कि आपको ये बीमारी होने वाली है। तो यही चीज़ कैंसर के साथ है कि अर्ली डिटेक्शन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है इस बीमारी में, क्योंकि लास्ट में तो हम लोग कुछ कर ही नहीं पाते। यही एड्स में भी था, अगर उसमें भी अर्ली डिटेक्शन हो जाता तो ठीक ही था कि अर्ली डिटेक्शन का अब उसमें तो यार अर्ली डिटेक्शन का कोई मतलब नहीं है, लेकिन बट कैंसर में हो सकता है अर्ली डिटेक्शन का मतलब, ठीक है। उसको तो जीन लेवल पे उसको भी सुधारा जा सकता है, अगर ऐसा कभी आया, कभी टेक्निक आई तो जीन लेवल पे जाके उसको सुधार किया जाएगा, ठीक है।
लेकिन अब इसमें अर्ली डिटेक्शन बहुत ज़रूरी है। और क्या चीज़ इसमें ज़रूरी होती है, और भी बहुत सारी चीज़ इसमें ज़रूरी हैं जिससे कि आप इससे बच सकते हैं। बच देखिए, बचने का कोई ऐसा ऐसा कोई तरीका नहीं है, लेकिन जैसे आप धूम्रपान ना करें, टोबैको स्मोक ना करें, तो ये सारी चीज़ें आपको क्या कर सकती हैं, बचा सकती हैं। जैसे देखिए अर्ली डिटेक्शन का मतलब यही है कि ये कुछ व्यक्ति होते हैं या हम लोग में कुछ ऐसे लोग होते हैं या हम भी है ऐसा हैं कि किसी चीज़ के प्रति ससेप्टिबल हैं। एक टर्म इसमें दिया गया आपकी बुक में, ससेप्टिबल, उसको कहते हैं अति संवेदनशील, उसको हिंदी में कहते हैं। ससेप्टिबल का मतलब क्या है कि आप उसी चीज़ के लिए ससेप्टिबल हैं, अति संवेदनशील हैं। संवेदनशील होने का मतलब क्या है कि उसी चीज़ से आपको ज़्यादा नुकसान की संभावना है, ठीक है। जैसे कोई व्यक्ति ऐसा है जिसकी बातें आपको ज़्यादा लगती हों, उस वो कुछ बोले तो आपको कुछ ज़्यादा ही बुरा लग जाता है। बाकी लोगों को हो सकता है आपके कुछ खास दोस्त हों, उनकी बातें उतना बुरा नहीं लगती हैं। तो इसका मतलब है आप जिस व्यक्ति की बातें आपको जल्दी बुरा लग रही हैं, इसका मतलब वो उसके प्रति आप अति संवेदनशील हैं, ठीक है। तो वही चीज़ इसमें होता है कि हो सकता है हमारी बॉडी एक्सरेज के प्रति जो है ससेप्टिबल हो, तो हम लोग एक्सरे भाई नहीं उतना करवाएंगे कि व्यक्ति को रोकेंगे आप एक्सरे मत कर, मत करवाइए, आपको इसी चीज़ से दिक्कत हो सकती है। उसके बाद तंबाकू इतने लोग खाते हैं, किसी किसी को कैंसर हो रहा है, इसका मतलब कुछ ही लोग उसके लिए ससेप्टिबल हैं। अब हमारे बाबा बाबा तो बहुत दिन से खा रहे हैं तंबाकू और उनको तो कुछ भी नहीं हुआ आज तक। और बहुत लोग ऐसे हमने देखा है कि तीस पैंतीस साल के उम्र में बेचारों को लंग कैंसर हो रहा है, कुछ भी हो रहा है, यहाँ मुँह का कैंसर हो जा रहा है। तो ये चीज़ें इसलिए हो रही हैं क्योंकि जो हमारे बाबा दादा हैं, जो और जो ठीक ठाक लोग हैं जिन्हें बीमारियां नहीं हैं, इसका मतलब वो ससेप्टिबल नहीं है, लेकिन कुछ लोग ससेप्टिबल हैं। तो यही चीज़ों का हमें पता लगाना है कि कौन ससेप्टिबल है कौन नहीं। तो ये तो हो गई डिटेक्शन और डायग्नोसिस की बात, ठीक है। डिटेक्शन और डायग्नोसिस की बात हो गई। अब आते हैं हम लोग ट्रीटमेंट पर। डिटेक्शन में तो आपने पढ़ ही लिया, आप क्या क्या x ray, CT scan, MRI, biopsy, histopathological studies हो गया। अभी एनसीईआरटी पढ़ूंगा सब क्लियर हो जाए, जो बोला वही लिखा है, ठीक है। अब ट्रीटमेंट की बात आती है तो ट्रीटमेंट देखिए कई तरीके से किया जा सकता है। पहली बात तो कुछ ड्रग्स भी दी जा सकती हैं, ठीक है। और, और भी क्या चीज़ ट्रीटमेंट हो सकता है, और एक्सरेज के थ्रू जो होता है वो क्या है, कौन सी चीज़, हाँ सर्जरी हो सकता है, रेडिएशन थेरेपी हो सकता है, इम्यूनोथेरेपी हो सकता है। ये तीन चीज़ें आपके यहाँ दी गई हैं। देखिए सर्जरी, रेडियोथेरेपी, इम्यूनोथेरेपी। देखिए सर्जरी का क्या मतलब है, बिनाइन ट्यूमर्स में मैंने थोड़ा बहुत आपको आइडिया दे दिया था कि जहाँ ट्यूमर, ट्यूमर होगा क्योंकि वहाँ पर कन्फाइंड होता है तो वहीं से काट कर निकाल दिया जाता है, मतलब कि ट्यूमर को वहीं से ख़त्म कर दिया जाता है, ठीक। और सर्जरी का मतलब तो आप समझ गए होंगे कि जिस पार्ट में सर्जरी है वहाँ से उस, उसी पार्ट को जितनी दूर में फैला है उसी को कट करके निकाल दे रहे हैं, ठीक है। उसके बाद आते हैं रेडियोथेरेपी। रेडियोथेरेपी में क्या, क्या करते हैं, रेडियोथेरेपी में एक्सरेज होता है और प्रोटॉन्स वगैरह होते हैं, उन्हीं के थ्रू ऊपर से, जैसे मान लीजिए इस पार्ट में है कैंसर ना, तो ऊपर से ही उसी रेडिएशन से उन्हें फोड़ा जाता है, उन्हें मारा जाता है। जैसे इसमें जो, जो उसके क्या कह सकते हैं आप, जैसे उसके लिए जो वायरसेस जिम्मेदार हैं, वायरसेस वायरसेस से भी पढ़ा था हम लोगों ने, ऑन्कोजेनिक वायरसेस थे जिनके थ्रू जो है कैंसर हो रहा था, पिछले लेक्चर में पढ़ा था, जा नहीं पढ़ा जाके देखिए, वो लिखा भी गया उस पैरा में। तो उनको मारने के लिए रेडिएशंस का उपयोग किया है, उसी को रेडियोथेरेपी कहते हैं। उस रेडिएशन में क्या होता है, एक्सरेज होती हैं, प्रोटॉन्स वगैरह होते हैं, उन्हीं के थ्रू दूर से ही लाइट से मारा जाता है। बहुत तेज़ लाइट होती है, बीम ऑफ लाइट बहुत तेज़ गिराई जाती हैं उस पर, और बहुत ज़्यादा शक्तिशाली होती हैं वो, इसलिए कुछ उसके साइड इफ़ेक्ट्स भी आ जाते हैं। साइड इफ़ेक्ट्स में क्या आता है, जैसे आपकी स्किन खराब होने लगती है थोड़ा बहुत, उसके बाद बाल जो है बिल्कुल झड़ जाते हैं, ठीक है, आप टक गंजे हो सकते हैं, मतलब वह व्यक्ति गंजा, ईश्वर ना करे आप लोगों को कभी ऐसी बीमारी से पाला पड़े, हमारी तो यही रहेगी शुभकामना कि कभी भी आपका ऐसी चीज़ों से सामना ना पड़े, हमारे हमारा कोई दुश्मन हो उसे भी ऐसे रोग ना हो, ये हमारी ईश्वर से हमेशा प्रार्थना रहेगी। लेकिन यार क्या कर सकते हैं, देखिए ये सारी चीज़ें हो रही हैं, हमारे समाज में ही हो रही हैं भाई, तो अब क्या कर सकते हैं, इसके लिए हमें लड़ना है और पूरी तरीके से ख़त्म करने के लिए हमें वर्क करना है। और एक प्रयास होता है हर चीज़ में, विकासशील बने रहना ही हमारी सबसे अच्छी प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो इसलिए क्या करेंगे हम इसको, जैसे कि उस पार्ट में क्या करेंगे, उस पार्ट से हम उसको मार के ख़त्म कर देंगे, ठीक है, लाइट लाइट से, रेज से, किसमें, रेडियोथेरेपी में, और सर्जरी में कट करके निकाल ही दे रहे हैं, ठीक है। और क्या चीज़ दिया गया है, इम्यूनोथेरेपी। इम्यूनोथेरेपी का क्या मतलब है, जैसे देखिए इम्यून सिस्टम को एक्टिव रखना बहुत बड़ी बात है, क्योंकि देखिए जब आपको कैंसर हो गया, अब इम्यून सिस्टम आपका एक्टिव ही नहीं है, उसके लिए बिल्कुल एकदम सुस्त पड़ा है, उसको कोई मतलब नहीं, आप मर रहे हैं लेकिन इम्यून सिस्टम वर्क ही नहीं कर रहा है, आपका शरीर खत्म हो रहा है। तो इसलिए इम्यूनोथेरेपी बहुत ज़रूरी है, मतलब इम्यून सिस्टम को, इम्यून सिस्टम को जगाने के लिए। इम्यून सिस्टम को जगाने का क्या आशय है, नीचे सबसे लिखा है, उसका मतलब ये है कि कुछ इंटरफेरेंस होते हैं, अल्फा इंटरफेरेंस। हाँ, तो बीच में थोड़ा डिस्टरबेंस हो गई थी, तो आइए देखते हैं, थोड़ा लाइट की प्रॉब्लम्स आ गई थी, इसी की वजह से स्किप करना पड़ गया था, ठीक। तो हम बता रहे थे आपको किसके बारे में, बायोलॉजिकल बायोलॉजिकल रिस्पांस मॉडिफायर्स, जो कि हम इम्यूनोथेरेपी के लिए वर्क करते हैं। क्या, इम्यूनोथेरेपी के लिए, ठीक है, इम्यूनोथेरेपी के लिए वर्क करते हैं, इम्यूनोथेरेपी के लिए वर्क करते हैं। और इम्यूनोथेरेपी के लिए किस तरीके से वर्क करते हैं, जो अल्फा इंटरफेरेंस होते हैं उन्हीं को हम लोग कहते हैं बायोलॉजिकल रिस्पॉन्स मॉडिफायर। यहाँ मैं लिख दे रहा हूँ, ब्लैक से लिख दूँ जिससे अच्छे से दिखे, बायोलॉजिकल रिस्पॉन्स मॉडिफायर या D I F I E R S modifier कौन होता है, अल्फा इंटरफेरॉन।
ठीक, अल्फा इंटरफेरॉन होते हैं, बायोलॉजिकल मॉडिफायर होते हैं। ठीक, तो मैंने आपको तीनों चीज़ें बता दी। सर्जरी में कहाँ से कट करके निकाल दे रहे थे, रेडियोथेरेपी में जो है रेज के थ्रू उसको ख़त्म कर रहे थे, ठीक है, उसको डिस्ट्रॉय किया जा रहा था, और इम्यूनोथेरेपी में अपने हमारे इम्यून सिस्टम के द्वारा वर्क करवा के सारी चीज़ें करवाई जा रही थी। तो ये सब कुछ आपने पढ़ लिया। अब हम सोचते हैं कि अब हाँ और भी चीज़ें हैं इसमें। कीमोथेरेपेटिक ड्रग्स, जो कि कीमोथेरेपी, आपने सुना होगा कीमोथेरेपी, हो सकता है कोई टर्म आपसे कोई कभी बोले कैंसर के केस में तो आप हो सकता है ना समझ पाए, तो आप उसको समझने की कोशिश करें। कीमोथेरेपी कोई बोलता है कीमोथेरेपी हुई है, कीमोथेरेपी का मतलब क्या है? कीमोथेरेपेटिक ड्रग्स होती हैं, उन्हें दिया जाता है। वो क्या करती हैं, वो जो कैंसर सेल हैं उनको डिवाइड नहीं होने देती हैं, उन्हें ग्रो नहीं होने देती हैं, उनकी मात्रा को बढ़ने नहीं देती। ठीक, तो ये सारी चीज़ें हो गई। अब हम लोग आते हैं, अब हम ncert को रीडिंग मारेंगे, बाकी चीज़ें कंप्लीट हो चुकी हैं। ठीक, तो आइए, और हाँ साइड इफेक्ट मैंने आपको हेयर लॉस बताया था, स्किन में प्रॉब्लम होती है, इसमें एक चीज़ और दी गई, एनीमिया, खून की भी कमी होने लगती, क्योंकि यार इतनी हार्ड हार्ड दवाएं, रेडियोथेरेपी की रेज और सारी चीज़ें सब बहुत ज़्यादा हार्मफुल भी होती हैं, इनका बहुत सारा साइड इफेक्ट भी होता है। तो इस तरीके से सारी चीज़ें दी गई हैं। आइए अब हम लोग पढ़ते हैं स्टार्टिंग से, कहाँ से कैंसर का डिटेक्शन एंड डायग्नोसिस, काजेज ऑफ कैंसर तक हम लोग पढ़ चुके थे, कंप्लीट कर चुके थे। कोई डाउट होगा तो आप फिर से आप कमेंट में बता सकते हैं, आप पूछ सकते हैं। आइए, अच्छा आयोनाइजिंग रेडिएशंस कौन कौन सी मैंने आपको बताई थी, ईमानदारी से लिखिए कमेंट में। एक्स रेज और गामा रेज, और नॉन आयोनाइजिंग कौन था, यूवी रेज। ठीक, तो हो सकता है किसी को कंफ्यूजन हो तो आप जान लीजिए। आइए, early detection of cancers is essential as it allows the disease to be treated successfully in many cases. ठीक है, अर्ली डिटेक्शन में आपको पता है बहुत ज़रूरी होता है, जिससे सक्सेसफुली इसको ट्रीट किया जा सकता है। Cancer detection is based on biopsy and histopathological studies of the tissue. मैंने आपको ये भी बताया कि दो तरीके हैं, बायोप्सी और हिस्टोपैथोलॉजिकल स्टडीज। ठीक है, and blood and bone marrow test for increase cell count in case of leukaemias. ठीक है, ब्लड और बोन मैरो का टेस्ट किया जाता है किसमें, ल्यूकेमियाज के केसेस में, वही ब्लड कैंसर। ठीक है, in biopsy piece of the suspected tissue cut into thin section, thin section में काटा, मैंने आपको बताया थिन सेक्शन में काटा जाता है। ठीक है, टिश्यू को is stained and examined under microscope, histo जिसको माइक्रोस्कोप के अंदर देखा जाता है उसी को हिस्टोपैथोलॉजिकल स्टडीज कहते हैं। बाई ए पैथोलॉजिस्ट, एक पैथोलॉजिस्ट के द्वारा, हम आप थोड़ी करेंगे, एक पैथोलॉजी जो एक पैथोलॉजिस्ट होगा वही तो करेगा ऐसी चीज़ें। Techniques like radiography, use of X-rays, CT, computed tomography, उसके बाद MRI, magnetic resonance imaging are very useful to detect cancers of the internal organs. Computer tomography uses X-rays To generate a three dimensional image of the internal of an object, MRI uses strong magnetic fields and non-ionizing radiations to accurately detect pathological and physiological changes in the living tissues. Antibodies against cancer specific antigens are also used for detection of certain cancer. और एंटीबॉडीज होती हैं किसके अगेंस्ट, कैंसर स्पेसिफिक जो एंटीजन्स हैं उनके विरुद्ध जो एंटीबॉडीज होती हैं उनको भी हम, उनके द्वारा भी हम लोग डिटेक्ट करते हैं कि कैंसर को, ठीक है। टेक्निक्स ऑफ मॉलिक्यूलर बायोलॉजी, ठीक है, can be applied to detect genes in individual with inherited susceptibility. वही ससेप्टिबिलिटी मतलब वही किस किस से किस व्यक्ति, कोई व्यक्ति किस चीज़ के प्रति ससेप्टिबल है। ससेप्टिबल का मतलब अति संवेदनशील है जिससे उसे कैंसर हो सकता है। To certain cancer, identification of such genes which predispose an individual to certain cancer may be very helpful in prevention of cancer. Such individual may be advised to avoid exposure to particular carcinogen. मतलब जिस चीज़ के प्रति वो ससेप्टिबल है हम उस कार्सिनोजेंस को उसको अवॉइड करने के लिए बोलेंगे कि आप भैया इस कार्सिनोजन के एक्सपोजर में ना आए, ठीक, हाँ, to which they are susceptible, ठीक है। Example, tobacco smoke in case of lung cancer. जैसे कि आपने लंग कैंसर सुना होगा, टोबैको स्मोक, ठीक है, तो अगर वो चीज़ उसके प्रति वो ससेप्टिबल है तो हम उसको मना कर दें, आप बिल्कुल मत खाइए, ठीक है। नहीं ससेप्टिबल है तो चलिए ठीक है, अगर कभी-कभी वो व्यक्ति खा रहा है, वैसे तो गलत चीज़ें हैं, लेकिन अगर कभी-कभी खा रहा है तो चलिए ठीक है, बहुत ज़्यादा संवेदनशील नहीं बोलेंगे भैया थोड़ा कम कर दो, आप इतना ज़्यादा मत खाओ बस, ठीक है। उसके बाद ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर आते हैं। ट्रीटमेंट ऑफ, अच्छा, बायोलॉजिकल रिस्पॉन्स मॉडिफायर आप नोट भी कर लें, हो सकता है इसमें थोड़ा सा कम विजिबल हो, अगर थोड़ा कम विजिबल हो, मैं थोड़ा हटता रहूँ, हट रहा हूँ, ठीक है। अगर बायोलॉजिकल रिस्पॉन्स मॉडिफायर आपको कम विजिबल हो तो आप लिख लें, लिखेंगे बायोलॉजिकल रिस्पॉन्स मॉडिफायर, उसके आगे डैश लगा के लिखेंगे अल्फा इंटरफेरॉन, ठीक, हाँ। आइए तो अब हम लोग आते हैं ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर पर, ठीक है। तो ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर में क्या है, the common approaches for treatment of cancer are surgery, radiotherapy and immunotherapy. तीन चीज़ कॉमन अप्रोच है जो कैंसर के ट्रीटमेंट उपयोग होती हैं, surgery, radiation therapy and immunotherapy. तीनों के बारे में मैंने अभी तुरंत जस्ट दो मिनट पहले पूरा डिस्कस किया था, पाँच मिनट पहले कह सकते हैं, ठीक है। In radiotherapy tumour cells are eradicated lethally, इन्हें इरेडिकेट किया जाता है, ठीक है। Taking proper care of normal tissue, देखिए नॉर्मल टिश्यू को प्रॉपर केयर में रखें, क्योंकि रेडिएशन इतनी खतरनाक है कि नॉर्मल टिश्यू को भी डिस्ट्रॉय कर सकते, इसलिए उनको बहुत कम डोज दिया जाता है। जो आसपास की नॉर्मल टिश्यू होंगी ना उनको बहुत हल्का डोज दिया जाएगा, जिससे हाँ वो भी अगर सोच रही कि हम भी कैंसर बन जाएँ तो जिससे वो ऐसे इस तरीके की खतरनाक मानसिकता को अपने अंदर जन्म ना दें, इसलिए उन्हें बहुत कम दिया जाता है। और जो कैंसरस सेल हैं उन्हें ज़्यादा एक्सपोजर दिया जाएगा, ठीक है, उन चीज़ों का। और taking proper care of normal tissue surrounding the tumour mass, several chemotherapy, chemotherapeutic drugs मैंने आपको बताया are use to kill cancer cells. Some of these are specific for particular tumour. इनमें से कुछ होते हैं जो पर्टिकुलर ट्यूमर के लिए ही उपयोग की जाती हैं, कुछ कीमोथेरेपेटिक ड्रग्स होती हैं, ठीक है। Majority of drugs have side effect, मतलब बहुत सारी जो ज़्यादातर जो इसमें ड्रग्स हैं उनका क्या होता है, साइड इफेक्ट होता है। उनके साइड इफेक्ट कौन कौन सा होता है, hair loss, anaemia etcetera. Most cancers are treated by combination of surgery, मतलब जो विशेषता जो कैंसर हैं वो किससे ट्रीट किए जाते हैं, कॉम्बिनेशन होता है किस किस चीज़ का, सर्जरी, रेडियोथेरेपी और कीमोथेरेपी, इन तीन चीज़ों के कॉम्बिनेशन से उन्हें ठीक किया जाता है। किन किन तीन चीज़ों की कॉम्बिनेशन से उन्हें ठीक किया जाता है ज़्यादातर कैंसर को, surgery, radiotherapy and chemotherapy. Tumour cells have been shown to avoid detection and destruction by immune system, ठीक है। तो मैंने आपको बताया जो ट्यूमर सेल होती हैं वो क्या करती हैं, जो हमारा इम्यून सिस्टम है उसे भी थोड़ा सुप्तावस्था में डाल देती हैं कि वो वर्क नहीं कर पाते हैं ढंग से, नहीं तो उसके लिए क्या करते हैं, therefore the press the patients are given substances, मतलब पेशेंट को कुछ सब्सटेंसेस दिए जाते हैं जिन्हें कहा जाता है biological response modifiers such as alpha interferon which activate their immune system, जो उनके इम्यून सिस्टम को एक्टिवेट करता है and help in destroying the tumour, और ट्यूमर को डिस्ट्रॉय करने में हेल्प करता है। तो यहाँ तक हम लोगों ने पढ़ लिया। अगर कुछ भी प्रश्न आपका इस दिमाग में, कुछ भी अगर आपके दिमाग में आ रहा है बायोप्सी को लेकर, रेडियोथेरेपी को लेकर, कीमोथेरेपेटिक ड्रग्स को लेकर, एज सच कीमोथेरेपेटिक ड्रग्स आपसे पूछी नहीं जाएंगी, लेकिन मान लीजिए अगर पूछी जाती हैं, ऑप्शन में देगा तो बहुत बेहुदा सवाल करेगा। बेहुदा सवाल कैसे करेगा, जैसे दे दिया कि चार ऑप्शन दे दिया, इन्होंने पहचानिए कौन कीमोथेरेपेटिक ड्रग्स नहीं, तो एक आध ऐसा देगा जो आपके बायोलॉजी का ही कोई वर्ड होगा, कि जैसे एक क्वेश्चन आया भी था उसमें कई तीन दी गई थी ड्रग्स, एक दे दिया था स्ट्रेप्टोकाइनेज, पूछा था कौन इसमें कैंसर जो है कीमोथेरेपेटिक ड्रग नहीं है, स्ट्रेप्टोकाइनेज थोड़ी है यार, वो तो वैसे भी नहीं है। तो ये सारे बहुत नॉर्मल नॉर्मल क्वेश्चन इसमें आते हैं। कैंसर आज हम लोग खत्म कर चुके हैं, फिर भी यदि आपके मन में कोई सवाल, कोई सुझाव यदि आपके मन में सूझ रहा है तो आप हमसे पूछ सकते हैं, कमेंट में पूछ सकते हैं, जहाँ चाहे वहाँ पूछ सकते हैं। तो आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं। आप एक काम करिए, इसको नोट कर लीजिए, दो सेकंड के लिए मैं हट रहा हूँ, ठीक। तो स्क्रीनशॉट आपने ले लिया होगा। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। नेक्स्ट लेक्चर हमारा क्या होगा, नेक्स्ट लेक्चर हमारा होगा ड्रग्स के बारे में, ड्रग्स एंड अल्कोहल एब्यूज। और ड्रग्स एंड अल्कोहल एब्यूज को हमने लगभग दो से तीन लेक्चर में सोचा है ख़त्म कर देंगे। दो में तो लग रहा है संभव है नहीं, क्योंकि हम कुछ भी छोड़ना नहीं चाहते कि आपके लिए कुछ छोड़ें और आप उसे न रीडिंग मारें। एनसीईआरटी में हर पॉइंट को हम रीडिंग मारेंगे, क्योंकि हो सकता है आपके मन में कोई सवाल हो तो निश्चित ही आप कमेंट में हमसे पूछेंगे और हम उसका जवाब देंगे। बहुत ज़रूरी होगा तो उसके लिए हम वीडियोज भी बनाने के लिए तैयार हैं। ठीक है, तो आज यहीं तक रखते हैं। नेक्स्ट लेक्चर होगा हमारा drugs and alcohol abuse. Thank you, धन्यवाद। आज के लिए इतना ही। हमारे साथ एक स्माइल और क्लास का एंड करते हैं हम लोग। ठीक है, चलते हैं फिर। हाँ, आपकी स्माइल हमसे अच्छी होगी। Thank you.